दोस्तों, हमारे आज के पॉडकास्ट के मेहमान हैं mister Ashwin Unadkat. He is from Rajkot. करीबन 45 साल इन्होंने बिताए हैं इस क्षेत्र में। He is running Amar Estate Agency since 1980। Local association की ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं। नेशनल एसोसिएशन में ये गवर्निंग बॉडी का भी मेंबर का भी काम कर चुके हैं। Let us welcome mister Ashwin Unadkat. नमस्ते Ashwin भाई, welcome to our podcast. आज बहुत वक्त के बाद बहुत वक्त के बाद आपके साथ बात करने का मौका मिला है, तो आज हम आप जानेंगे आपसे कि राजकोट का मार्केट और Ashwin भाई क्या कर रहे हैं वहां पर, किस तरह real estate का बिजनेस वहां चलता है।
नमस्कार, नमस्कार किशन जी। हाँ जी, बहुत ब- <laughs> जरूर सर, जरूर सर, आप जो भी बोलेंगे हम लोग बताएंगे। पूरा राजकोट का रिव्यू, राजकोट का पूरा तेरा प्रेजेंट सिचुएशन सब कुछ बात करते हैं और मेरे बारे में भी बात करेंगे, मेरी, मेरी फर्म के बारे में भी बात करेंगे।
ठीक है।
आप बताइए क्या कहना है।
जी Ashwin भाई, पहले पहले तो आपकी जो जर्नी रही है, 1980 में आपने ये काम शुरू किया था। आप बहुत सीनियर हैं इस लाइन के अंदर, तो आप
जी सर। जी सर, ऑलमोस्ट 45 इयर्स। <laughs>
45 इयर्स आपको हो गए, तो बहुत बड़ा अरसा होता है एक ही बिजनेस में इतना बड़ा अरसा बिताने में, जाहिर है बहुत ज्यादा अनुभव आपके पास है।
जी सर।
तो हम हमारे दर्शकों को और व्यूअर्स को हम इसके बारे में जरा बताइए, कैसे शुरू किया था आपने?
अच्छा किशन जी, स्टोरी इतना लंबा है। 1980 में बेसिकली we are Lohana Thakkar बोलते हैं। हमारा जो कास्ट है ना, वो कास्ट कैसा है कि वो किसी अगर नौकरी करेगा, नौकरी में 10,000 रुपये मिलेंगे महीने तो नहीं लेगा, लेकिन अपना बिजनेस करेगा उसमें 5,000 2,000 मिल गए तो भी वो बिजनेस ही करेगा।
जी। हाँ।
वो, वो, वो बोलते हैं कि ब-, बटाटा यार ऑनियन की रेकड़ी वो, वो लारी निकालेगा लेकिन जॉब नहीं करेगा अपना। तो 1980 में हमारा जो सिचुएशन फाइनेंशियल था इतना खराब था, तो डैडी बोल रहे कि अभी बड़े मेरे को सब मोटा बोलते थे, मोटा अभी क्या करेंगे।
हाँ। हाँ।
मैंने बोला डैडी कुछ ऐसा करते हैं जिसमें पैसे का जरूरत ना हो, क्योंकि पैसा तो हमारे पास था ही नहीं वो टाइम पे 80 में। तो फिर हम लोग सोचते सोचते ये लगा कि हमको लोग पहचानते, हमको अच्छा हमारा कॉन्टेक्ट है सब, तो क्यों ना हम real estate का स्टार्ट करें।
हाँ। हाँ।
तो हमने दोनों ने एक ही जजमेंट लिया, मैंने और मेरे डैडी ने, और 1980 में हमने बिजनेस स्टार्ट किया। और you will not believe, 2 साल में इतना हम लोग परेशान हो, 2 साल में हमारा ब्रोकरेज था 700 रुपीज ओनली, 2 साल में।
अरे बाप रे, ओके।
<laughs> फिर भी हम लोग वो बोलते ना डटे रहे, टिके रहे और अपना ब्रांड बनाया। धीरे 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 सब लोग पहचानने लगे, सबको पता चला कि ये, ये दोनों बाप बेटे अच्छे काम कर रहे हैं। और हमारा जो कास्ट है लोहाना ठक्कर, वो लोग ब-, ब-, डैडी भी उसमें आगे थे और मैं भी था, सब, अ, ज्ञाति के काम में, तो लोग पहचानने लगे। तो आस्ते आस्ते ग्रुप बनता गया। तो बोलते हैं ना, हम तो चले थे अकेले, अ, कारवां बनता गया।
बनता गया, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है।
यस सर।
सो, अ, Ashwin भाई, जैसे आपने बताया कि 2 साल में खाली 700 रुपए की ब्रोकरेज उस जमाने में हुई थी।
जी सर।
ऑफकोर्स तभी 700 रुपए बड़ा पैसा होता था, लेकिन 2 साल में 700 रुपया, अ, बहुत तकलीफ की बात है।
हाँ।
सो, अ, क्या रीजन है, अ, राजकोट बहुत छोटा बिजनेस था, राजकोट में real estate का बहुत ज्यादा नहीं था उस टाइम?
वो ना।
वो टाइम पे क्या था सर के राजकोट में real estate का बिजनेस वो टाइम पे भी अच्छा ही था, लेकिन लोग को लोगों को रिकॉग्निशन कराने में टाइम लगा कि लोगों को पता चलना चाहिए कि ये लोग ब्रोकरेज कर रहे हैं। जहां पे गए ना तो कोई लोग ऐसे बोलते ये तुम्हारा काम नहीं, तुम तो पहले तो बड़े सेठ लोग, तो अभी ये ब्रोकरेज करोगे तो चलेगा नहीं चलेगा, ये है वो है। तो मार्केट को पहचानने में हम, हमको दो साल लग गए मार्केट को पहचानने में।
हम्म।
और वो टाइम पे फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम था, लेकिन कहीं से भी कुछ करके अपना जीवन निर्वाह चलता था। लेकिन दो साल में हम लोग मार्केट का पूरा वो बोलता ना नस पहचान लिया हमने मार्केट का कि कैसे बिजनेस होगा, कैसे चलेगा करके।
हम्म। हम्म, हम्म।
सिंस 82 83 से फिर हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा। और और एक एक और बात, 88 से तो मैं फॉरेन जाने लगा था।
हम्म।
Since 88 I am travelling Gulf. सबसे पहले मैंने गल्फ मस्कत में ट्रैवल किया। एनआरआई कस्टमर धीरे धीरे बनते गए।
ओके।
तो 82 से बाद में मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। जी सर।
अच्छा।
हाँ जी।
बहुत अच्छी बात है। सो this is ये मैं समझता हूँ कि कई लोग अ, शायद इंडिया में भी इतना बिजनेस नहीं कर पाते होंगे और 88 में आपने अ, वहां पर जाकर के और वहां के लोगों को अपनी प्रॉपर्टीज बेचना शुरू की, दिखाना शुरू की। ये बहुत कमेंडेबल बात है। कैसे आपके दिमाग में आइडिया आया कि किस तरह?
तो वैसे हमारे एक दो कस्टमर गल्फ से आए थे, मस्कत दुबई से, तो वो बोलते हैं क्यों ना आप वहां पे आके सबको मिलो, हमारा गुजराती कम्युनिटी इतना उधर है, तो आप सबसे बात करो।
हाँ। हाँ।
तो मैंने एक, एक स्टेप आगे लिया।
हाँ।
वो टाइम पे किशन जी मैंने पूरा राजकोट का वीडियो कैसेट बनाया।
अरे वाह!
वीडियो कैसेट में सब proposals, bungalow, flat, shops, offices, open land और नॉट ओनली दैट आउटस्कर्ट्स का हम जो काम करते हैं तो उसमें किलोमीटर माइलस्टोन के साथ कि राजकोट टेन किलोमीटर के सामने ये जगह है, राजकोट फिफ्टीन किलोमीटर के सामने ये जगह है, उसका वीडियो शूटिंग। और राजकोट में वो टाइम का एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, वो सब राजकोट में घूमने की जो जगह थी, गांधी जी इधर पढ़ते थे, वो सब वो दिखाया। दस पंद्रह दस मिनट वो और दस मिनट का प्रपोजल। तो लोगों को इतना विथ लाइव कमेंट्री, तो लोगों को इतना अच्छा लगा कि लोगों को ऐसा है कि ऐसे नहीं कि ऐसा ही बात करके भाई ये फ्लैट मिलता है और ब्रोशर बैकअप और वो सब तो था ही, लेकिन ये वीडियो कैसेट देख के लोग बहुत खुश हुए। 88 से मैं ये काम कर रहा हूँ सर।
तो ये बहुत ही अ, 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 बो, अ, मतलब नई चीज है ये, शायद उस जमाने में बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने इस तरह का सोचा भी होगा कि ऐसे वीडियो बन सकता है, क्योंकि तभी तो सोशल मीडिया तो था ही नहीं, वो वीडियो कैमरा से शूट होता था।
हाँ। हाँ, वीडियो, फोटोग्राफ्स, ब्रोशर सब बैकअप में थे। तो मैं क्या कहता उधर जाके कोई एक अच्छा हमारा कोई ग्रुप है तो वहां पे वहां पे भी वीकेंड का चलन था, तो वीकेंड में मैं कोई एक अच्छा क्लब या अच्छी जगह पे ये सोशल गेट टुगेदर जैसा रखता, चाय पानी नाश्ता, और मैं अपने ये प्रपोजल सब दिखाता था उधर।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
पहले पहले गल्फ में स्टार्ट किया, Muscat, Dubai, Abu Dhabi, Sharjah वहां पे, और बाद में East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania.
वाह!
वहाँ पे किया, वहाँ वहाँ पे भी इतना सक्सेस हुआ।
अच्छा, ये
गल्फ में तो था म- लेकिन ईस्ट अफ्रीका में बहुत ज्यादा सक्सेस हुआ। अ, क्योंकि वहाँ पे हमारी कम्युनिटी भी है और गुजराती कम्युनिटी बहुत है, स्पेशली दार एस सलाम, नाइरोबी, मोम्बासा, अ, सभी जगह पे, अ, कंपाला, युगांडा, सभी जगह पे।
तो हाँ। तो ये लोग जो इन्वेस्ट करते थे, ये अ, ये राजकोट से बिलोंग करते थे या आप दूसरों प्रांत वालों को भी राजकोट बेचते थे?
इसमें क्या होता था सर के राजकोट के आजू बाजू का जो भी एरिया है ना, हंड्रेड किलोमीटर, हंड्रेड फिफ्टी किलोमीटर, वो सब नेटिव राजकोट को ही गिनते हैं।
हाँ।
फॉर एग्जाम्पल राजकोट के बाजू में गोंडल है, वीरपुर है, जूनागढ़ है, ऊना है, कोडीनार है, अ, मोरबी है, वाकानेर, तो वो लोग अ, अपना नेटिव तो राजकोट को ही गिनते थे, क्योंकि राजकोट से ही सब च- होता था।
हाँ। हम्म।
राजकोट में ही पढ़ना, राजकोट में ही कमाना, राजकोट में ही सब करना, तो अ, दे भी अ, राजकोट को ही अपना नेटिव गिनते थे, इसलिए राजकोट का इन्वेस्टमेंट।
बरोबर।
और उसमें एक, एक और बात क्या थी कि राजकोट में हम जो लैंड का काम करते थे बरसों से, तो उसमें लैंड एप्रिसिएशन इतना बढ़िया था कि हम लोग गारंटी देते थे with clear title, with land का भी कोई पोजीशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और रिसेल वैल्यू पूरा।
हम्म, हम्म।
अ, तो लोग इतने अट्रैक्टिव, पहले तो तीन चार साल हमको थोड़ा मेहनत करना पड़ा बाहर के लिए, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि लोग को, लोग सामने से पूछ अभी नया प्रपोजल क्या है Ashwin, भेजो ना तो हम लोग को इन्वेस्ट करना है।
हाँ।
<laughs> जी सर।
तो मेरा दूसरा सवाल Ashwin भाई ये है कि आपने ये इंडस्ट्री, ये जो एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर लैंड, ये इसका बिजनेस किस तरह से शुरू किया? क्योंकि यूजुअली आदमी को क्या आसान लगता है फ्लैट बेचना, शॉप बेचना, तो ये जमीनों के काम में किस तरह आप चले गए?
जी। हाँ, जमीनों का काम का किशन जी ऐसा हुआ कि राजकोट के पेराफेरी में राजकोट से एग्रीकल्चर लैंड का 50 किलोमीटर काम होता है, सेंटर राजकोट आप गिनो तो, Specially Kalavad road, Jamnagar road, Ahmedabad highway, सभी रोड पे काम होता है।
हाँ।
तो अब मैं क्या करता था कि अ, सुबह निकलता था गाड़ी लेके, तो एक एक खेतर बोलता है ना, एक एक फार्म पे जाके मैं मिलता था और उसको बताता था कि ये, ये अभी यहाँ पे ये वैल्यू है, यहाँ पे वैल्यू है, आपको ये करना चाहिए, वो करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो आ- आस्ते आस्ते दो तीन साल मेरे को लगे पूरा सर्वे में और लोग को सब, क्योंकि ये काम वो फार्मर के साथ करना था ना, तो फार्मर लोग अनएजुकेटेड थे, तो उसको समझाना पड़ता था, कन्विंस करवाना पड़ता था।
हम्म। हम्म।
वो बोलते थे वो पैसा नहीं देगा फिर सौदा करके, तो मैंने बोला पूरा पैसा आपको मिले बाद में ही आप डॉक्यूमेंट करो, उसके पहले एक भी आपकी साइन नहीं चाहिए। तो लोगों को उससे ट्रस्ट बनता गया और ये ये काम थोड़ा डिफिकल्ट था, लेकिन we success.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बहुत अ, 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 आपने अ, बड़े अलग ढंग से ये काम किया है, बड़े डेयरिंग से आपने अ, काम किया है, नहीं तो उसके सिवा इतना काम हो नहीं सकता है, पॉसिबल नहीं है।
और अब मैं जी सर, जी सर।
Ashwin भाई, अ, इतना पुराना वक्त आपने देखा है, तभी सोशल मीडिया नहीं था और बहुत अलग तरीके से ये काम करना पड़ता था। तो आपको तभी से आज तक क्या डिफरेंस दिखा है मार्केट का, किस तरह ये मार्केट मूव हुआ है? दूसरा, उसको आपने अपने बिजनेस में या अपने अंदर किस तरह आपने उसको एक्सेप्ट किया इस चेंज को?
जी। सर वो टाइम पे क्या था, वो मैं आपको बात कर रहा अराउंड 85-90 का अप टू 2000, तो उसमें क्या था, माउथ टू माउथ पब्लिसिटी होता था।
हाँ। हाँ।
सोशल मीडिया नहीं था, पर वो सोशल मीडिया से भी ज्यादा स्ट्रांग था। अगर कोई एक फार्मर के साथ मैंने काम किया, फॉर एग्जाम्पल उसका नाम परसोत्तम भाई है, तो परसोत्तम भाई से मैंने काम किया तो वो 10 आदमी को बोलेगा कि तेरे को लैंड बेचना है, तेरे को फार्म बेचना है, तो अश्विन से मिल तू, वो तुम्हारा काम ठीक से करके देगा।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो उसमें माउथ टू माउथ पब्लिसिटी होता था।
हम्म।
तो वो पब्लिसिटी इतना स्ट्रांग था कि कहीं भी अगर हम गए तो वो बोलता आप अश्विन भाई हो ना, तो हमसे हम, हमको मिलो ना, हमको काम करना है आपके साथ।
हाँ।
तो ऐसा होता था।
हाँ, हाँ।
और वो क्या है कि पूरा फैमिली रहता था, तो एक, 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 एक अगर एक भाई का काम किया तो उसके 5 भाई बोलेंगे कि अगर इसका ठीक हुआ तो हमारा भी ठीक होगा।
हम्म।
तो वो टाइम पे तो क्या था कि वो वही पब्लिसिटी सबसे ज्यादा थी। Mouth to mouth public, endless chain बोलते हैं उसको, एंडलेस चेन होती है।
सही बात है। हाँ।
वो एक, एक के साथ काम किया तो बीस, 10 लोग आपके, आपके पास आएंगे फिर।
आ जाते थे और वो वो स्ट्रॉन्ग सेलिंग होती थी, उसमें आपको बहुत ज्यादा कन्विंस करने की जरूरत नहीं पड़ती।
हाँ, हाँ। हाँ, वो, वो और जब से ये, ये चेंज हुआ तो वो भी हमको एक्सेप्ट करना पड़ा कि भाई सोशल मीडिया है तो सोशल मीडिया में अभी मैं आपको बताऊं कि मेरे, मेरे व्हाट्सएप में 20 ग्रुप्स है। इसमें अमेरिका का ग्रुप अलग, गल्फ का अलग, मस्कत का अलग, दुबई का अलग, और हर टाइम पे आपको भी मेरे मैसेज जाते होंगे दिवाली के और सब ओकेजन के।
हाँ। जी। हाँ।
तो वो पूरे, पूरे वर्ल्ड में मेरा जितना भी ग्रुप है ना, वहां पे एवरी ओकेजन का मैसेज जाता है। और राजकोट में कोई नया, फॉर एग्जाम्पल राजकोट का इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्टार्ट हुआ तो उसका मैसेज भी जाएगा, कि राजकोट का स्टेडियम तैयार हुआ तो उसका मैसेज भी जाएगा।
हाँ।
तो उसमें क्या है कि अभी, अभी नया आया है तो उसको भी एक्सेप्ट करना है।
हाँ।
अभी, अभी तो थोड़ा सीखना पड़ता है मेरे को भी, क्योंकि मैं I am not इतना टेक नहीं हूं मैं, लेकिन फिर भी मैं, मैं, मेरा कलीग है, मैं, मेरा स्टाफ है, वो सब करवाता है और फिर वो भी चलता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ, टेक सेवी नहीं है, सही बात है। हाँ। हाँ। हाँ, काम होने से मतलब है।
लेकिन अभी तो या काम होने से मतलब है, <laughs> एग्जैक्टली।
बस बस। तो अश्विन भाई ये
लेकिन इवन ये, ये हाईटेक टाइम में भी मैं वही अपना रिलेशन और अपना जो नाम है ना उसके ऊपर मैं बिलीव ज्यादा करता हूँ। अगर आपसे एक बार मेरा काम हो गया तो फिर आप ऑटोमेटिकली बोलेंगे अगर कुछ है तो अश्विन जी को बोलते हैं।
हम्म।
तो वो, वो जो है ना वो तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि माउथ टू माउथ पब्लिसिटी और हम मिलके जो काम करते हैं ना उसका बात ही अलग है।
सही बात है।
सोशल मीडिया तो यही है, उसका भी इतना ही असर है जितना हम लोग बात करते हैं, लेकिन फिर भी तो वो तो चलता ही है।
हाँ।
<laughs>
हाँ, तो और अपने बिजनेस में सबसे ज्यादा ट्रस्ट इंपॉर्टेंट है। एक बार ट्रस्ट आ गया तो फिर काम करना बहुत डिफिकल्ट नहीं है।
एग्जैक्टली। हाँ, हाँ।
अ, हमारा टैगलाइन है sir, a trusted name in real estate since 1980।
Real estate.
<laughs> जी सर।
या, या। <laughs> Ashwin भाई, अ, जैसे, अ, व-, आपके पास जो एग्रीकल्चर लैंड्स हैं उनको नॉन, नॉन एग्रीकल्चर आप कन्वर्ट करते हो, तो कितना आसान या डिफिकल्ट होता है ये गवर्नमेंट से करवाना?
पे, या, या पहले टाइम में बहुत, अ, अ, आसान था पहले टाइम में, लेकिन अभी क्या है कि हमारा ये पेराफेरी में 40% गवर्नमेंट रिजर्वेशन आ गया है।
हम्म। अच्छा।
एग्रीकल्चर से नॉन एग्रीकल्चर का 40% land government will be taken, remaining 60% में आपको रोड छोड़ने हैं और, अ, प्लॉट्स बनाने हैं।
हाँ, हाँ।
तो अभी, अ, और अभी थोड़ा प्रोसेस भी लंबा हो गया है, लेकिन क्या है, क्या इतने साल से हम लोग काम कर रहे हैं तो हमारा एजेंसी सेटअप किया हुआ है सब उधर,
ओके। हम्म, हम्म, हम्म। तो लाइजनिंग के हिसाब से आप वो करवा लेते हैं।
तो उससे हो जाता है। लेकिन डिफिकल्ट पहले से तो डिफिकल्ट हो ही गया है। अभी गवर्नमेंट बोलती है कि हम we will make it more easier, it is, ऐसा नहीं है एक्चुअली, लंबा तो हो ही गया है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
<laughs> और बाकी तो सब आप गवर्नमेंट का जानते हैं कैसे होता है सब।
तो इसमें वो तो सब जगह ही है। <laughs> तो इसमें, अ, जो खर्चा होता है, जैसे आपने बोला कि 40% लैंड तो गवर्नमेंट अपने पास रखती है, 60% को कन्वर्ट करती है, उसमें भी आपको रोड और ओपन स्पेस छोड़नी पड़ेगी, तो विच मीन्स आपको सेलिंग के लिए तो जगह कम मिलेगी।
<laughs> जी सर। जी सर।
तो इसका जो, जो भुगतान है ये तो ग-, end of the day customer को ही करना पड़ेगा, बिल्डर तो अपनी जेब से भरेगा नहीं, डेवलपर।
जी सर। वही बात है। तो गवर्नमेंट क्या बोलती है कि हमको सस्ते मकान देने हैं, सस्ता ये देना है, वो देना है। अगर ये 40% निकाल दे, 40% रिजर्वेशन निकाल दे तो ऑटोमेटिकली लैंड सस्ती हो जाएगी ना।
हाँ।
लेकिन ये लोग नहीं समझ रहे हैं, ये लोग बोलते हैं नहीं ये तो हमको चाहिए ही चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो फिर ऑटोमेटिकली लैंड, फॉर एग्जांपल कोई लैंड 500 रुपये स्क्वायर यार्ड पड़ती है, तो अगर ये, ये 40% इसमें चला गया और तो 800 का हो जाएगा ना। वही बात है।
सीधी बात है।
तो <laughs> लेकिन रिजर्वेशन तो अभी मस्त हो गया है, रिजर्वेशन हमको देना ही पड़ता है उधर।
हाँ। अ, Ashwin भाई, हाँ, हाँ। हाँ, हर, हर प्रांत का अपना अपना कायदा है, उसी के हिसाब से, अ, काम होता है, गवर्नमेंट के कायदे के हिसाब से ही काम करना पड़ता है। अ, मुझे एक बात तो बताइए, जैसे अभी आपने, अ, लैंड का और ब्रोकरेज का काम करते करते आपने डाइवर्सिफाई किया और लाइंस में, उसके बारे में जरा बताइए।
जी सर, जी सर। जी हाँ। अ, अभी अ, बस वही वही स्टोरी हुआ था कि मैं एक एक बार ईस्ट अफ्रीका दार एस सलाम गया था।
हाँ।
तो दार एस सलाम में जहाँ पे ठहरने वाला था ना, होटल में रूम पैक थे।
हाँ। हाँ।
तो वो बोलता है मेरे मेरे दोस्त का एक सर्विस अपार्टमेंट, वो सर्विस अपार्टमेंट क्या होता है? वो बोलता है आप देख तो लो।
हाँ।
तो फिर मैंने बोला ये ठीक है, किचन, बाथरूम, टॉयलेट सब फैसिलिटी, आप कुछ खाना पीना बना सकते हैं ये वो। तो मैंने देखा तो मैंने बोला क्यों ना ये कंसेप्ट हम लोग राजकोट लेके आए, क्योंकि एनआरआई कस्टमर हमारे भी इतने तो राजकोट में एनआरआई बहुत आते हैं जो लंबा टाइम राजकोट में रहते हैं, एक वीक, दो वीक, चार वीक।
हाँ।
तो उसको क्या है कि वो लोग आके घर ये सर्विस अपार्टमेंट में किचन रहता है पूरा with all utensil and everything.
हाँ।
हाँ।
तो वो वो अपना खाना भी बना सकते हैं। तो फिर मैंने आके अपने नाना, अपना यंगर ब्रदर दीपक को बात किया, मैंने बोला ये यार राजकोट में कुछ करते हैं ऐसा।
हाँ।
तो फिर वो समझ नहीं पा रहा था मैं क्या बोल रहा हूँ। तो फिर मैंने मुंबई जाके और ब- बाकी के सब सिटी बेंगलोर में जाके वो टाइम पे जहाँ पे सर्विस है सबको दिखाया उसको।
हाँ।
मैंने बोला हमको एक ये बनाना है, ये करना है।
हाँ। हाँ।
तो बोला ये आइडिया तो अच्छा है मोटा। तो फिर हमने जगह ढूंढा और बनाया service apartment from day one.
हाँ।
वो हमने उसका नाम है द नेस्ट करके, द नेस्ट, और उसका टैगलाइन है एड्रेस ऑफ कंफर्ट।
ओके, नेस्ट। ओके।
और since 15 years even with corona we have occupancy of 60 to 70%। इतने कॉम्पिटिटर आ गए, इतनी होटल बन गई राजकोट में, इतना स्मॉल बिल्डिंग है लेकिन फिर भी चलता है due to service and everything and cleanness.
हम्म। और इसके साथ-साथ आपने कोवर्किंग में भी अ, कोशिश की है?
जी हाँ, दो दो साल पहले अ, अ, मेरा यंगर ब्रदर दीपक है, उसका लड़का पावक करके है, पावक और ये अपना आपके पास जो लड़का है तपन,
हाँ।
रवि जी के साथ, तो उसने अ, उसने हमको नया आइडिया दिखाया कि डैडी अभी ये बहुत चलता है कोवर्किंग, तो राजकोट में हमको करना चाहिए।
जी, जी।
फिर हमने पूरा सर्वे किया राजकोट में कि ये चलेगा कि नहीं चलेगा, क्योंकि राजकोट में नहीं अहमदाबाद में भी एक दो थे, बाकी कहीं था ही नहीं।
हाँ। हाँ।
तो फिर हमने पूरा सर्वे किया, बोला ये तो चलने वाला है, क्योंकि इसलिए चलता है कि लोगों को क्या है कि अपना ऑफिस चाहिए, लेकिन अ, सफाई या ब- कोई अ, काम वाला कैसा कुछ नहीं चाहिए।
हाँ।
सुबह आए तो उसका ऑफिस रेडी होना चाहिए, और बेल मारे तो उसका सर्विस देने वाला, उसका सेक्रेटरी, उसको कुछ ये वाईफाई व्हाटएवर जो रिक्वायरमेंट थी वो पूरा हम लोग ने अ, ये जो कोवर्किंग किया है ना, वर्क इजी नाम के से, वर्क इजी नाम है उसका।
हाँ। हम्म। ओके।
और उसमें केबिन भी है और डेडिकेटेड डेस्क भी है, तो अब अच्छा चल रहा है वो भी। और वो वो भी आइडिया बस ये ये न्यू जनरेशन लेकर आया, पावक और तपन दोनों।
बहुत अच्छी बात है।
<laughs>
हाँ, ये अ, ये जो सेगमेंट है ये न्यू जनरेशन का ही है, तो वो ज़्यादा समझ पाते हैं इसको।
हाँ जी हाँ, या और उसमें हमने क्या किया कि पूरा एक, एक रेस्टोरेंट एरिया, थोड़ा केबिन वो भी बनाया है, कैंटीन, और कुछ थोड़ा बहुत खेलने के लिए भी वो टेबल टेनिस और वो सब रखे हैं।
तो अब हाँ।
तो क्या कि पूरा टाइम लोग ऑफिस में बैठे बैठे अगर कंटाल जाता है तो वहां पे जाके बैठ सकते हैं। पूरा green green कवरेज, ग्रीन एरिया बनाया है पूरा।
अ, सही बात है। बहुत अच्छा। तो इसमें अब आपको क्या दिखता है, इसमें डिमांड और है राजकोट में सर्विस अपार्टमेंट का और कोवर्किंग का?
जी सर। सर्विस अपार्टमेंट में राजकोट में हमारे सिवा और तीन चार प्लेयर आ गए। अभी अभी चांस बहुत कम है नया बनाने में, क्योंकि अभी लैंड का प्राइस और इंटीरियर का प्राइस और कंस्ट्रक्शन का प्राइस इतना हो गया कि वो परवड़ेगा नहीं किसी को।
ओके। हाँ।
ओके, ओके।
लेकिन अभी इसमें कोवर्किंग स्पेसेस में थोड़ा अभी एक दो साल के बाद और स्पेस हो जाएगा बनाने के,
ओके।
अगर कोई आता है तो हो सकता है।
सो ये हो सकता है।
अब राजकोट के डेवलपमेंट भी इतना फास्ट हो रहा है, अभी एम्स आ गया, इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ गया, इतनी बड़ी इंडस्ट्रीज आ रही है, तो आफ्टर वन टू ईयर दोनों के चांसेस रहेंगे, कोवर्किंग के और सर्विस अपार्टमेंट के।
हाँ। हाँ। ज़्यादा रहेंगे।
जी
अ, Ashwin में मुझे राजकोट के real estate का Future क्या है उसके बारे में जरा बताइए। आपको क्या लगता है कि आगे राजकोट का करंट सिनेरियो क्या है, कितना काम हो रहा है और कितना काम और होगा अगले 2-5 सालों में?
जी हाँ, तो well very good question Kishan ji.
जी।
Rajkot का Future हम लोग बाय 2030 इतना अच्छा देख रहे हैं, बाय 203 अभी 2024 चल रहा है, 2030 तक तो राजकोट का डेवलपमेंट ट्रमेंडस।
हाँ। हाँ।
मेनली अगर आप तपन को पूछेगा तो वो भी बताएगा, राजकोट का टाउन प्लानिंग स्कीम है ना, इतना बढ़िया है, स्मार्ट सिटी भी बन गया, एम्स बन गया, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन गया, इतना डेवलपमेंट आ रहा है। और एक नहीं है कि एक ही रोड पे आ रहा है, पूरे राजकोट में फैला हुआ है, spreaded over 40 to 50 kilometre area from centre of Rajkot.
okay.
तो क्या है कि और four lane six lane road भी सब बन गए, फ्लाईओवर बन गए इतने, तो डेवलपमेंट इतना फास्ट हो रहा है कि आगे तो बहुत चलेगा।
हाँ। हाँ।
और Future इतना अच्छा क्यों क्यों है कि पूरा जो राजकोट के आजू बाजू का जो 150-200 किलोमीटर का जो सिटी है ना, उसमें क्या होता है, सोशली राजकोट एजुकेशन में नंबर वन है।
हाँ।
इतनी इंजीनियरिंग कॉलेजेस, मेडिकल कॉलेजेस इतनी आ गई राजकोट में, वो वो एजुकेशन होगा।
ओके। हम्म।
एक सोशली राजकोट का इतना इम्पोर्टेंस है कि अगर किसी लड़का या लड़की को आपको शादी ब्याह करना है तो लोग बोलते हैं राजकोट रहता है तो हम लोग करेंगे,
हाँ, हाँ।
क्योंकि राजकोट सेंटर बन गया अभी।
सेंटर बन जाता है और बड़ी सिटी है कंपैरेटिवली।
तो सब लोग सोशली सोशली, मेडिकली और एजुकेशन वाइज राजकोट अभी तो इतना डेवलपमेंट फास्ट हो गया है कि लोग राजकोट में ही रहना प्रीफर करते हैं। किसी को भी थोड़ा बहुत भी पैसा बन गया आजू बाजू के गांव में तो बोलता है राजकोट में घर ले लेते हैं, राजकोट में एक बिजनेस कर लेते हैं और बच्चे लोग को राजकोट ही पढ़ाएंगे, क्योंकि एजुकेशन का हब है राजकोट।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, ये ये होता ही है जो हम अ अ, अक्सर ये देखते हैं कि जो भी सिटीज़ हैं, उसके आजू-बाजू के 50-100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर से लोग आके उस सिटी में बसना चाहते हैं। जैसे अभी हम पुणे में हैं, तो महाराष्ट्र के छोटे-छोटे जो टाउन्स हैं, सिटीज़ हैं, वहाँ से लोग आके पुणे में, मुंबई में, ये जो आजू-बाजू की बड़ी सिटीज़ हैं, वहीं जाना पसंद करते हैं।
जी हाँ हाँ हाँ
उनको लगता है कि बच्चों की लाइफ अच्छी हो जाएगी, एजुकेशन अच्छा हो जाएगा, जॉब मिल जाएगा।
हाँ, बस वही वही हाँ, बच्चों के लिए लोग ज्यादा लोग आते हैं कि भाई एजुकेशन का तो ठीक हो जाएगा बच्चे का, तो फिर इसलिए।
तो ये होता ही है।
और और क्या है कि राजकोट में मेनली लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा है किशन जी।
ओके।
अ, कोई वो बोलते हैं ना कोई दादागिरी गुंडागिरी भाई लोग, ये कुछ है ही नहीं राजकोट में।
ये नहीं है।
अगर अगर भी कुछ कोई अगर ऐसा कुछ बंदा खड़ा हुआ ना तो लोकल न्यूज़पेपर और मीडिया वाले इतने हैं कि वो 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 खड़ा नहीं रह पाएगा।
कि
तो इसलिए राजकोट लोग ज्यादा प्रीफर कर रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर के लिए।
हाँ, हाँ।
और हमारे यहाँ एक, एक मैं आपको और एक बात बता दूं, नवरात्रि जब चलती है, नवरात्रि आपको मालूम है, तो हमारी लड़कियां और हमारे लेडीज लोग रात को 2-3 बजे अकेले घर पे वापिस आए तो हमको ऐसा नहीं लगता कि कुछ होएगा।
हाँ। जी। हाँ, हाँ।
इ-, इतना लॉ एंड ऑर्डर, इतना लॉ एंड ऑर्डर अच्छा है कि हमको कुछ डर नहीं लगता कि ये अकेले आएंगे तो क्या होगा करके।
तो सेफ्टी इतनी है। Very nice. Ashwin भाई
और, और क्या मेन, मेन क्या है कि ड्राई है राजकोट, गुजरात पूरा ड्राई है, तो वो, वो भी कुछ नहीं है, तो <laughs> ये, ये हमारे लिए ब्लेसिंग है।
हाँ। <laughs> हाँ। ब्लेसिंग है, ठीक है। अ, Ashwin भाई मुझे बताइए गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है या रेगुलेशंस है, अ, गुजरात गवर्नमेंट काफी प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट देखी जाती है कंट्री में, तो वो real estate को कैसे इम्पैक्ट करेगी Rajkot real estate को, इसके बारे में जरा बताइए।
हाँ जी। अ, मैं पूरा Rajkot real estate का नहीं बताऊंगा, लेकिन पूरे गुजरात का बताऊंगा आपको।
हाँ जी, हाँ जी।
ये, ये, ये जो रूल्स बनते हैं ना पूरा स्टेट के लिए बनते हैं, जो भी चेंजेस आते हैं या फिर नए बनते हैं या फिर उसमें को मॉडिफाई करते हैं तो पूरे गुजरात के लिए करते हैं।
हाँ जी हाँ। जी।
अभी, अभी दो तीन रूल अभी जो चेंजेस आ रहे हैं ना, वो फॉर एग्जांपल एक चेंजेस ऐसा आ रहा है कि अगर आप खेडूत नहीं है फिर भी आप फार्म हाउस लैंड परचेस कर सकते हैं up to certain terms and condition.
हाँ।
तो वो रूल है।
हम्म।
दूसरे एक दो रूल चेंजेस होके आ रहे हैं, अभी थोड़े टाइम में आएंगे। तो गवर्नमेंट समझती है कि भाई ये करने से ज्यादा, और उसके एक एडवाइजरी कमेटी भी है, तो टाइम टाइम पे हम लोग उधर जाके उसको बोलते हैं कि सर ये चेंज होना चाहिए, सर ये।
हम्म। हाँ।
अभी हमारे चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल बहुत अच्छे आदमी है, he is very straight forward, और वो बात सुनते हैं किसी की, और जो भी है उसको सच्चा लगे तो उसके डिपार्टमेंट का जो सेक्रेटरी उसको बुला के बोलते हैं कि ये लोग जो बोलते हैं आप नोट कीजिए और समझिए उसके साथ।
hmm. हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अभी दो तीन ऐसे रूल कंट्रोवर्सी आने वाले थे तो हमने पूरा जाके समझाया, तो वो चेंज कर दिया, वो बोलता वो, वो रूल नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तो अच्छा हो रहा है, डे बाय डे अच्छा हो रहा है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी जो है ना, ब्यूरोक्रेसी उसके हिसाब से थोड़ा अगर पॉलिटिकल चाहे तो भी ब्यूरोक्रेसी वाले थोड़े ये होता है, लेकिन हमको समझाना पड़ता है कि ये करना चाहिए वो करना चाहिए, चलता है, कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं है।
बहुत अच्छी बात है। <laughs> हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। तो सो सो ओवरऑल आपको लगता है कि अ, गुजरात का Future बेटर है real estate में और स्पेशली राजकोट भी अच्छा करेगा आगे real estate में?
हाँ, राजकोट भी अच्छा करेगा। और गुजरात का Future, एक और बात आपको शायद पता होगा कि 2036 का ओलंपिक शायद अहमदाबाद में आ रहा है,
हाँ, हाँ। तो उस
99% तो कंफर्म लगता है। अगर वो आ गया तो पूरे गुजरात का डेवलपमेंट बहुत फास्ट हो सकता है।
हाँ। तो उससे
और राजकोट में क्या है कि engineering, aerotronics, machinery, spare parts, bearing, gold, वो सब मैन्युफैक्चरिंग राजकोट में ही होता है।
ओके।
वो सीएनसी मशीन्स और सब इतना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब है राजकोट। छोटे छोटे फैक्ट्री भी इतने, बड़े भी इतने हैं, तो राजकोट को सभी तरह से फायदा होगा उसका।
हाँ, हाँ। अच्छा।
अच्छा, उसका फ़ायदा होगा, बहुत अच्छी बात है।
जी सर।
अ, अ, Ashwin मैम मुझे बताइए, ये जो अ, टेक्नोलॉजी काफ़ी चेंज हो रही है, पहले से तो पहले तो थी नहीं टेक्नोलॉजी, अब इंट्रोड्यूस हुई है और उसमें भी इतने ज़्यादा चेंजेस उसमें हो रहे हैं, वक़्त बेवक़्त नया हर अ, महीना 2 महीने में कुछ नई चीज़ आ रही है। तो इसका अ, आपको क्या फ़ायदा लग रहा है real estate में और किस तरह इसको यूज़ कर रहे हैं आप ये real estate के अंदर?
एग्जैक्टली। डेफिनेटली किशन जी, ये जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है, या अभी आप हम लोग अभी जो हम लोग कर रहे हैं पॉडकास्ट या फिर जो, जो भी है लाइव सब हो रहा है, तो उससे फायदा है ही है।
हाँ। हाँ।
और हमारा बिजनेस ऐसा है कि इसमें बेसिकली अगर ब्रोकरेज का, का बात करें तो इसमें कोई हमारा इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो इसमें हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये जो नई, नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसमें थोड़ा इन्वेस्टमेंट करें और अपना पब्लिसिटी करें तो पूरे इंडिया नहीं पूरा वर्ल्ड देखेगा ना उसमें।
हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल सही है।
इसमें फायदा है कि पूरा वर्ल्ड देखेगा। अगर कहीं भी आप कुछ, कुछ भी रिलीज करते हैं या फिर बनाते हैं अपना, तो वो दूर तक जाएगा ना, तो उसका फायदा यही है।
हाँ। हाँ, बिल्कुल।
बाकी तो क्या है कि एक बार वो पब्लिसिटी हो गया, वो पार्टी आपके पास है, वो डील होता है, तभी उसको पता चलेगा कि ये वेदर इट इज करेक्ट और नॉट, ये आदमी सही है कि नहीं है।
हाँ, ठीक।
वो तो डील, डील के टाइम पे ही पता चलेगा ना। वो पब्लिसिटी से वो, वो अपना जो रिलीज करेंगे सब, तो उसमें तो वो पता नहीं चलेगा, लेकिन जब आएगा तब पता चल जाएगा।
पता चलेगा। जी, जी, जी।
हाँ।
अ, Ashwin मैम मुझे बताइए अ, जैसे आप NAR India में भी गवर्निंग बॉडी पे रह चुके हैं, राजकोट की लोकल एसोसिएशन में भी आप लीड कर चुके हैं।
जी सर।
तो इसके बारे में ज़रा बताइए, क्या आपका अनुभव रहा है?
जी सर।
किस तरह अ, आपने सोसाइटी को कुछ दिया और आपको क्या इसकी मदद हुई है?
जी, हमारा एसोसिएशन यहाँ पे 2011 में स्टार्ट हुआ और अभी तो बहुत they are doing very well.
हुँ।
उसमें हमने सिस्टम एक ऐसा कर दिया हमारे एसोसिएशन में, हमारे रेयर बोलते हैं आर ई ए आर बी, मैंने यहाँ पे उसका लोगो पहना हुआ, शायद दिखेगा आपको, रेयर का एन आर का दोनों का लोगो मैंने पहना हुआ, because they are close to my heart, दोनों Rare and N R दोनों।
हाँ। ओके। हाँ। Very nice. हाँ।
तो रेयर के लिए हमने ऐसा कर दिया है कि एवरी ईयर प्रेसिडेंट चेंज होता है, प्रेसिडेंट इलेक्ट भी होता है।
हाँ।
नेक्स्ट, नेक्स्ट साल, नेक्स्ट ईयर कौन लीड करेगा वो भी आएगा, उसके, उसके बाद का भी आएगा। तो उसमें क्या होता है कि जो, और एक, एक और एक बात का, हमारे यहाँ सिलेक्शन है, इलेक्शन नहीं है।
हुँ। अच्छा।
हम लोग पांच लोग जो पुराने हैं सब वही बैठ के डिसाइड करते हैं कि किसी को भी न, कौन अच्छा लोग काम, कौन अच्छा काम करेंगे, कैसे करेंगे।
हाँ। हाँ।
तो और एवरी मंथ हमारा मीटिंग होता है, एवरी मंथ कुछ ना कुछ सी एस आर एक्टिविटी होता है और बहुत अच्छा चल रहा है एसोसिएशन। और एनआर का भी हमको अच्छा, बहुत अच्छा सपोर्ट है। एनआर में भी टाइम बाय टाइम लोग आते रहते हैं इधर, हम लोग मिलते रहते हैं, आप लोग का सपोर्ट है सब एनआर का, तो अच्छा चल रहा है सर।
हाँ। हुँ। हुँ, हुँ।
सो, अ, जैसे अभी ब-, ब्रोकर की आपने वहाँ एसोसिएशन शुरू की है, तो क्या ब्रोकर्स एसोसिएशन में, अ, सहभाग हो-, अ, करना चाहते हैं? क्योंकि ब-, कई लोग बंधना नहीं चाहते हैं, उनको ऐसे लगता है कि अगर एसोसिएशन ज्वाइन करेंगे तो उनके कायदे कानून फॉलो करने पड़ेंगे तो हम बंध जाएंगे, और अगर फ्री होंगे तो हम कुछ मन चाह हम कुछ भी कर सकते हैं, ब्रोकरेज उल्टी सुल्टी च-, चार्ज करो, कस्टमर को किसी भी तरह से डील करो।
<laughs> नहीं, वो, वो तो वो बात आप, आपने जो बताया, लेकिन हमारे एसोसिएशन में क्या है कि लोग अभी, अभी हमने स्क्रूटिनी किया है सर।
तो
एवरी ईयर लोग को हमारे यहाँ मेंबर होना है, लेकिन हम लोग स्क्रूटिनी करके एवरी ईयर 5 या 7 मेंबर को ही बढ़ाते हैं।
हाँ।
अगर वेटिंग लिस्ट आप देखेंगे ना तो हमारे पास 40 का वेटिंग लिस्ट है सर।
ओहो। हाँ, हाँ।
लेकिन हम लोग 3 4 5 से ज्यादा लेते नहीं, अगर 1-2 निकल गए तो 4-5 लेंगे। तो इतना स्ट्रेंथ अभी हमारा 125, 100, 125 के बीच में है, तो उसको बहुत बढ़ाना भी नहीं चाहते हम लोग, क्योंकि हमको क्वालिटी चाहिए, क्वांटिटी नहीं चाहिए।
ओके। ठीक बात है। और 120 की स्ट्रेंथ है, मतलब इतना मार्केट साइज अभी है राजकोट का, इतना बिजनेस राजकोट में है कि इतने ब्रोकर्स वहाँ?
और, और मैं आपको बताऊं, ये, ये रजिस्टर्ड मेंबर है। अगर आप ऐसे ही बात करें तो राजकोट में अबव 1000 ब्रोकर है,
ओह अच्छा।
क्योंकि एरिया इतना बड़ा सबब हो गया है ना सब। फॉर आप फॉर एग्जांपल बोलेंगे बॉम्बे में तो बोरीवली का अलग है, मलाड का अलग है, कांदीवली का अलग है, दादर का अलग है, वही हो गया।
हाँ। बरोबर।
जो, जो अपने एरिया में काम करता है वही करता है, तो सबब जैसा हो गया।
हाँ।
क्योंकि अभी राजकोट का पॉपुलेशन 25 टू 30 लैक्स है, लेकिन स्प्रेडेड पूरा फैला हुआ है।
फैला हुआ है।
हाँ, तो इसमें वही होता है कि एरिया वाइज ब्रोकर हो गए हैं।
जी हाँ। अश्विन भाई, अ, जो नए प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या जो पहली बार, अ, राजकोट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, राजकोट यानी पूरे जिले में कहीं भी, जैसे आपने बताया राजकोट का 25-30 लाख की आदमशुमारी है, तो आपकी क्या एडवाइस रहेगी, किस लोकेशन में उन्होंने घर खरीदना चाहिए या पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए रिटर्न के लिए?
जी। अच्छा, इसमें दो बात है। अगर आपको रहना है, फॉर रेसिडेंशियल आपको कुछ चाहिए तो मोस्टली अभी राजकोट में बंगलो सिस्टम कम हो गया है, रेसिडेंशियल अपार्टमेंट ज्यादा बनते हैं कि जिसमें कॉमन इम्यूनिटीज और सिक्योरिटी मिलता है सबको।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो लोग, अ, उसमें चॉइस इतना है कि कालावाड़ रोड, जामनगर रोड, इत, इत, अहमदाबाद हाईवे, इतने रोड पे अभी बिल्डिंग बन रहा है, अफोर्डेबल बन रहा है, लग्जरी अपार्टमेंट बन रहा है।
हाँ।
तो आपकी बजट और आपके वो हिसाब से, अ, अ, आपको चॉइस मिल सकता है। और एक और बात की, एक मेनली राजकोट में जो अच्छा है वो टाइटल का है। अभी, अ, किसी भी अपार्टमेंट पे आप गए तो बिल्डिंग बन गया, तो दैट मीन्स कि उसके टाइटल कंप्लीट है, क्योंकि फ्रॉम बिगिनिंग उसका प्लान, उसका कंप्लीशन और उसका जो बीयू सब बोलते हैं वो कभी मिलता है जब टाइटल उसका सब कुछ कंप्लीट होता है तभी मिलता है।
ओके। हाँ।
रेरा रजिस्टर्ड एवरीथिंग होता है सर। और रही बात, अ, इन्वेस्टमेंट की, लैंड की, तो हम, अ, अगर किसी को इन्वेस्टमेंट ही करना है तो हम, अ, वी आर सजेस्टिंग लैंड, क्योंकि 10-20 लाख से चालू करके आप कितना भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
ओके। हाँ।
और लैंड एप्रिसिएशन एवरेज अभी राजकोट का जो रिकॉर्ड रहा है वो एवरेज 3 से 4 साल में पैसे इट विल बिकम डबल।
अच्छा, इ-, इसी, इसी स्पीड से अब राजकोट की real estate चल रही है।
हाँ, तीन चार साल में डबल हो जाता है। हाँ वही है, बहुत अच्छा। और बाहर के लोग भी इतना इन्वेस्टमेंट, अ, प्रॉपर्टी में भी करते हैं और लैंड में भी करते हैं।
लैंड में भी करते हैं।
एनआरआई, एनआरआई लोग बहुत इन्वेस्टमेंट करते हैं लैंड में और प्रॉपर्टी में दोनों में। और अब प्रीलीज, प्रीलीज भी, प्रीलीज भी अभी बहुत चल रहा है, बैंक का, प्राइवेट कंपनी का और वो सब।
हाँ, क्योंकि वो
उसमें रिटर्न हाफ परसेंट, अ, सिक्स, सिक्स परसेंट मिलता है ईयरली।
हाँ। हाँ, ठीक बात है, वो सब जगह लगभग उसके आजू-बाजू का ही है।
जी। हाँ, वो सेम ही, ऑलमोस्ट सेम ही है।
आ, सेम ही है। Ashwin भाई, अ, आपके, अ, अ, पूरे ट्रांजैक्शन में या पूरे टाइम में ऐसे कुछ, अ, ऐसे किस्से हुए होंगे real estate में जो आपको कभी-कभी, अ, स-, मतलब ऐसे अचरज कर लेते हैं कि ये कैसे हो गया, ऐसे कोई, कोई ये टाइप का अगर कोई काम हुआ हो तो हमको हमारे व्यूअर के साथ जरा शेयर कीजिए, कोई अ, अलग टाइप का कुछ काम हुआ हो तो।
हाँ, हाँ। मैं, मैं दो आपको बात बताऊंगा, प्लस और माइनस दोनों।
हाँ।
तो माइनस में क्या हुआ कि कुछ टाइम ऐसे आते हैं कि मंदी का टाइम हो जाता है।
हाँ। हाँ।
अ, अ, फार्म हाउस लैंड का क्या है कि एक डोट, एक डेढ़ साल का टाइम लिमिट रहता है।
हाँ।
और अगर हमने जब डील किया पर एकड़ का भाव एक करोड़ था और जब छह सात महीने चले गए तो वो, वो रिड्यूस बाय एटी लैक्स, सेवेंटी लैक्स। तो वो टाइम पे जो परचेजर है उसको समझाने में और सेलर को भी समझाने में, कन्विंस कराने के भाई अभी हमको थोड़ा ये करना पड़ेगा, वो, वो टाइम पे थोड़ा डिफिकल्ट था।
हाँ।
लेकिन मेनली हम लोग क्या करते हैं कि काम अगर दस, अ, होता है ना तो उससे बदले पांच ही काम करते हैं, लेकिन जिसके साथ करते हैं उस वो आदमी परचेजर हो या सेलर हो, ऐसा होना चाहिए कि ये टाइम पे भी वो खड़ा रहे उसके साथ।
हाँ। सो Ashwin भाई, अब इसमें मुझे ये बताइए कि, अ, आपके क्या मैसेज है नए बायर्स के लिए या जो लोग इस बिजनेस को, real estate के बिजनेस को करना चाहते हैं, उसके लिए आपके क्या मैसेज हैं?
हाँ जी।
क्योंकि ये बिजनेस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, नए लोग और नए, अ, प्लेयर्स इसमें आएंगे, डेवलपर भी होंगे, ब्रोकर्स भी होंगे और क्लाइंट्स तो आते ही आते हैं, परचेजर सेलर तो होते ही होते हैं।
हाँ। यस, यस, यस। हाँ। हाँ।
तो उनके लिए आपका क्या संदेश है राजकोट को लेकर?
जी। पहले मैं बायर के लिए मैं बात करूंगा। कोई भी बायर अगर, अगर वो लैंड भी लेता है या फिर बिल्डिंग लेता है या फिर प्लॉट लेता है या फिर बंगलो लेता है, कुछ भी लेता है, उसको सबसे पहले मिडलमैन तो रखना ही चाहिए, ब्रोकर।
जी। हाँ। हाँ।
ब्रोकर के बिना काम नहीं करना चाहिए।
हाँ।
हम लोग ब्रोकरेज बिजनेस में इसलिए नहीं, लेकिन कल कुछ भी टाइटल का या कुछ भी बिल्डर के साथ या डेवलपर के साथ इश्यू हुआ तो ब्रोकर उसके साथ है तो उसमें makes lot of difference technically, क्योंकि हम लोग चालीस साल से पचास साल से ये काम कर रहे हैं और जो लेने वाला आता है उसको कुछ मालूम ही नहीं है लैंड के बारे में या टाइटल के बारे में।
हाँ। हाँ।
अगर वो ब्रोकर, ब्रोकर को साथ में रखता है तो काम ठीक होता है मेरे, मे-, मेरे ओपिनियन से।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो ब्रोकर और वो ब्रोकर ठीक होना चाहिए, डेवलपर जिसके साथ वो काम करता है पर स्क्वायर फीट उसका रेट पचास सौ रुपये ज्यादा हो लेकिन अच्छा बिल्डर है तो उसके साथ उसको काम करना चाहिए।
हम्म।
मेनली रेरा रजिस्टर टाइटल वो सब सबसे पहले देख लेना चाहिए और बाद में काम करना चाहिए।
हम्म।
बायर को ब- वही एडवाइस है, एरिया आप सिलेक्ट कर लो, ब्रोकर आप सिलेक्ट कर लो, बिल्डर डेवलपर आप सिलेक्ट कर लो, टाइटल का काम ब्रोकर को बोलो या फिर उसका जो एडवोकेट रहता है उसके साथ, लेकिन be careful about title and everything and builder and broker select करने में बहुत ध्यान बहुत ध्यान रखना चाहिए।
हम्म। hmm. हम्म।
और अ, रही बात अ, हमारे प्रोफेशन की, तो ये ये तो बोलते हैं ना कि ये तो दरिया है, रियल एस्टेट तो दरिया है।
हम्म, हम्म। हाँ। हाँ।
अगर तुम्हारे यहाँ कोई काम करता है, एक दो साल काम करके वो अपना ऑफिस करता है तो करता है, इसमें क्या है, वो करेगा, उसको भी आगे बढ़ने का वो तो है ही ना।
हम्म।
तो फिर अ, जो भी आएंगे उसको पॉलिसी रखना चाहिए।
हम्म।
और ये ये लॉन्ग टर्म बिजनेस है, एक एक साल ओवरनाइट में आप लोग अ, आगे नहीं निकल जाने वाले। आपका प्रेस्टीज बनना चाहिए, आपका नाम बनना चाहिए, फिर ये हो सकता।
हम्म।
हम लोग ये मुकाम पे पहुंचे तो कितने साल लग गए। आप भी, आपका जो नाम है किशन भाई, Kishen Milaney, अगर आप बोलेंगे किसी को पुणे में तो वो बोलेगा कि किशन भाई है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो वो वो वो, वो नाम बनाने में टाइम लगता है।
सही बात है।
और अभी अभी इंस्टेंट नहीं है ये सब, ये हमारा काम इंस्टेंट नहीं है कि आज आज कर लिया तो फिर पैसा बन गया, ऐसा नहीं है।
लग जाता है। हम्म।
अपना प्रेस्टीज जमाने का ये सब करते
नहीं, ये तो ये आपने शुरुआत में ही बताया था, जैसे आपने काम शुरू किया था तो 2 साल तक केवल 700 रुपए के ब्रोकरेज पे आपको सरवाइव करना पड़ा।
हैं। जी हाँ।
सो अगर आप मान लीजिए उसी टाइम पहले 1-2 महीने में आप बोलते हैं अरे छोड़ो यार ये काम में तो कुछ हो ही नहीं रहा है, तो आज अ, Amar Estate Agency या Ashwin भाई नहीं होते इस अ, हमारे साथ real estate के काम में।
जी सर। हाँ। That's right, that's right sir, that's right.
हाँ, तो इतना आसान नहीं है।
By by grace of God and well wishes सबके इतने हैं हमारे साथ कि अ, घर वो बोलेंगे कि बैठे बैठे काम लोग देते, बोलते हैं ये काम करना है तो हमारे स्टेट एजेंसी में चले जाओ, चाहे Ashwin भाई हो, चाहे दीपक भाई हो, चाहे अमित भाई हो।
हाँ। हाँ।
अमित एक हमारा ऑफिस अहमदाबाद में भी है, अमित अहमदाबाद संभालता है, तो अहमदाबाद, राजकोट में आशीष, तो ऐसे ही नाम नहीं बनता, पूरा एक पूरा फैमिली इसमें जुटा रहता है।
ओके। हाँ।
और इवन मैं तो ये बोलता हूँ, मेरे तो सपने भी real estate के ही आते हैं।
<laughs>
<laughs> सपने में भी मैं real estate ही देखता हूँ और कुछ दिखता ही नहीं मेरे को।
हाँ। हाँ, जैसे किसी अ,
Anyway we are happy with this profession and everything.
हाँ, किसी ब-, इसमें बोलते हैं ना कि you eat, sleep and drink, uh, only what you are, uh, passionate about. तो इसका पैशन है तो पैशन के साथ ही काम होता है इतना।
Exactly sir, exactly sir. अभी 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 ब, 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 मैंने बताया ना आपको, मैंने तो अपना सर्जरी करवाया ना बाईपास, तो तपन ने मेरे को वो, वो, वो सीरियल दिए हैं कुछ अमेरिका के, मैनहट्टन के और सब, आपने भी शायद देखे होंगे।
जी। हम्म। हाँ, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो वो real estate सब वो बोलता है आप ये देख लो, अभी ये देख लो, ये देख लो। तो अभी भी ये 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 लाइफ टाइम लर्निंग प्रोसेस है किशन जी, real estate है ना, ये लाइफ टाइम लर्निंग प्रोसेस, मैं अभी भी सीख रहा हूँ।
हाँ। लर्निंग प्रोसेस। हाँ।
I am I am a student.
या।
We are students till we are alive.
तो वही सबको वही समझना चाहिए।
जब तक हम जिंदा हैं सर हमको सीखना ही है, उसके सिवाय दूसरा चारा नहीं है।
हाँ, हाँ।
एंड पैशनेट है तो सीखना तो पड़ेगा, उसी में मजा आएगा, नई नई चीजें अपने को पता चलती रहती हैं क्या हो रहा है।
हाँ। और, और real estate में ये जो ब-, ब-, लैंड का बिजनेस है ना, अमेंडमेंट इतने इतने चेंजेस आ रहा है रूल्स रेगुलेशन में, हमको पढ़ना ही रहता है, पूरा पढ़ता है।
हाँ।
और कभी-कभी ऐसा होता है कि एडवोकेट को भी हम बोलते हैं कि ये नहीं आप ऐसे करना चाहिए सर, आपको ऐसे करना चाहिए, क्योंकि इतना एक्सपीरियंस हो गया है तो ऑलमोस्ट, अ, हम बोल सकते हैं 70-80% हम लोग एडवोकेट ही है रेवेन्यू के।
जी हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
<laughs>
फिर भी कुछ ना कुछ नई चीजें आती हैं जिसकी हमको जरूरत पड़ती है एक्सपर्टीज की।
हाँ, तो वो नए नए अमेंडमेंट नया नया आता ही रहता है और हमको सीखना ही है, हमको पढ़ना है, इम्प्लीमेंट करना पड़ता है, सब सबको समझाना पड़ता है कि अभी ये।
हाँ। जी हाँ। बहुत अच्छा है अश्विन भाई, काफी अच्छा लगा आपसे बात करके। आपने बहुत फ्रैंक और बहुत बहुत अ, अ, म, बिल्कुल, अ, जैसे हमारे मराठी में बोलते हैं मोकळ्या मनाने, मतलब खुले मन से आपने हमारे सामने हर बात रखी है।
मेरे को भी बहुत अच्छा लगा सर। जी।
और मैं, अ, मेरे को उम्मीद है कि हमारे व्यूअर्स इसको बहुत पसंद करेंगे। काफी ओपनली आपने हर चीज, अ, बताई है और, अ, डिस्कशन किया है।
Yes sir, yes sir. I am, I am also enjoying too.
Thank you very much.
आपने साथ, आपके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा किशन जी।
Yes, yes. <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया अ, अश्विन भाई, फिर मिलेंगे किसी और प्रोग्राम में।
नमस्कार। Thank you sir, thank you very much sir.
Thank you.
Yeah have a nice time, have a good day.
उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको ये यूज़फुल लगा तो इसे औरों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो इसका फ़ायदा ले सकें। उससे पहले आप इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आगे के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलते रहें। धन्यवाद।